हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। तो अभी इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं midrex process के बारे में। ये आयरन प्रोडक्शन का अल्टरनेट रूट होता है और gas based DRI production के अंडर आता है, ठीक है। तो गैस बेस्ड जो DRI Production होता है ना, उसमें सबसे ज़्यादा you use होने वाला जो प्रोसेस है वो midrex process ही है, ठीक है। आफ्टर रोटरी किलन प्रोसेस सबसे ज़्यादा जो DRI Production होता है वो midrex process से ही होता है, है ना। अब देखिए जो डीआर प्रोसेस है उसको दो टाइप में डिवाइड किया गया है, कोल बेस्ड प्रोसेस और गैस बेस्ड प्रोसेस, ठीक है। तो DRI Production में आप लोगों को पता होगा कि यहाँ पे जो प्रोडक्ट है हमको सॉलिड फॉर्म में ही मिलता है, ठीक है। तो कोल बेस्ड प्रोसेस में हम कोल का इस्तेमाल करते हैं, है ना। तो कोल बेस्ड प्रोसेस जो है वो दो टाइप का होता है। एक होता है रोटरी किलन, जिसमें रोटरी किलन के थ्रू हम उसमें कोल डालते हैं, आयरन और डालते हैं, वहाँ से हमको DRI प्रोड्यूस होता है। इसके लिए ऑलरेडी मैंने वीडियो एक बना दिया है, है ना। इसके अलावा कोल बेस्ड में सॉफ्ट फर्नेस भी आता है, है ना। और गैस बेस्ड में तीन टाइप के प्रोसेस होते हैं। एक रिटॉर्ट प्रोसेस होता है जिसमें एच वाई एल आता है। एच वाई एल का अलग अलग फॉर्म है, वन टू थ्री फोर, इसका भी वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। फ्लूडाइज्ड बेड प्रोसेस है, उसका भी वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर रखा है। और अभी हम लोग पढ़ रहे हैं midrex process के बारे में, ठीक है। तो चलिए midrex process को हम अब हम डिटेल से पढ़ लेते हैं। तो देखिए गैस बेस्ड प्रोसेस है, midrex process क्या है, gas based DRI production process है, है ना। तो यहाँ पे हम गैस का यूज़ करते हैं for reducing the iron ore. तो कौन सा गैस इस्तेमाल होता है यहाँ पे, नेचुरल गैस, ठीक है। नेचुरल गैस में हम यूज़ करते हैं सी एच फोर मीथेन। अब ये जो नेचुरल गैस है ना, इसको हम डायरेक्टली फर्नेस के अंदर चार्ज नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आप चार्ज करोगे तो बहुत सारी प्रॉब्लम आएगी। जैसे अगर आप सीधा चार्ज करते हो नेचुरल गैस को तो वहाँ पे कार्बन का डिपोजिशन बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। तो वो पूरा फर्नेस को चोक कर देता है, है ना। दूसरा क्या होता है, नेचुरल गैस में बहुत सारे अमाउंट में सल्फ़र होता है, तो वो पूरा अगर आप विदाउट रिमूविंग सल्फ़र अगर आप नेचुरल गैस को यूज़ कर ले तो पूरा सल्फ़र जो है DRI में चला जाएगा, है ना। इससे क्वालिटी DRI की ख़राब हो जाएगी। इसी वजह से हमें जो नेचुरल गैस मिलता है ना, उसका रिफॉर्मिंग करना पड़ता है, ठीक है। रिफॉर्मिंग जो होता है वो तीन टाइप का रिफॉर्मिंग होता है। एक होता है स्टीम रिफॉर्मिंग, दूसरा पार्शियल ऑक्सीडेशन और तीसरा होता है वाटर गैस शिफ्ट रिएक्शन, ठीक है। तो रिफॉर्मिंग करके हम एक्चुअल में करते क्या है, जो नेचुरल गैस में क्या होता है, सी एच फोर होता है। रिफॉर्मिंग के थ्रू हम क्या करते हैं, इसको कन्वर्ट करते हैं सी ओ में, कार्बन मोनोऑक्साइड में और एच टू में, ठीक है, क्योंकि यही दो क्या है, रिड्यूसिंग गैस है, ठीक है। तो जो रिफॉर्मिंग के बाद हमको जो गैस मिलता है ना, उसमें लगभग इन दोनों का कंटेंट नाइन्टी परसेंट तक रहता है और टेन परसेंट अदर गैसेस होती है, जैसे एच टू और सी ओ टू, है ना। इसमें सबसे ज़्यादा जो यूज़ होता है वो स्टीम रिफॉर्मिंग होता है। स्टीम रिफॉर्मिंग में क्या होता है, अपना जो नेचुरल गैस है और जो स्टीम है, जो भाप है, उसको एक साथ भेजा जाता है रिफॉर्मर में, है ना। वहाँ पे टेम्परेचर लगभग सात सौ से आठ सौ डिग्री सेल्सियस होता है। वहाँ पे आपका जो सी एच फोर है, मीथेन है, वो एच टू ओ से रिएक्शन करके क्या बनाते हैं, सी और एच टू बनाता है, ठीक है। इसके अलावा पार्शियल ऑक्सीडेशन होता है, इसका भी यूटिलाइज़ किया जाता है बट कम अमाउंट में इस्तेमाल किया जाता है। इसमें क्या होता है, मीथेन गैस के रिएक्शन कराते हैं ऑक्सीजन से। इसमें हम कंट्रोल अमाउंट में ऑक्सीजन देते हैं, जिससे क्या होता है, सी ओ बनता है और एच टू ओ बनता है। अगर आप बहुत ज़्यादा अमाउंट में ऑक्सीजन दे दे दोगे ना तो इस सी ओ की वजह क्या बन जाएगा, सी ओ टू बन जाएगा, मतलब पूरा आपका नेचुरल गैस बर्न हो जाएगा, ठीक है। इसलिए पार्शियल ऑक्सीडेशन करते हैं। तो ये दो मेन प्रोसेस हम यूज़ करते हैं, ठीक है। अब रिफॉर्मिंग प्रोसेस के लिए जैसे अगर आपको स्टीम रिफॉर्मिंग करना है तो उसके लिए आपको कैटलिस्ट की ज़रूरत होती है। विदाउट कैटलिस्ट ये प्रोसेस नहीं होता है। तो कैटलिस्ट के रूप में निकल का इस्तेमाल करते हैं, है ना। तो निकल के सरफेस में ही ये रिफॉर्मिंग रिएक्शन होता है। अब ये देखो, ये रिफॉर्मिंग यूनिट या रिफॉर्मर का बहुत अच्छा डायग्राम है। इसमें देखो यहाँ से हम क्या भेज रहे हैं, नेचुरल गैस सप्लाई कर रहे हैं ये वाले पाइप से। तो नेचुरल गैस आपका यहाँ से जा रहा है इधर, ठीक है। अब यहाँ से जो आपको नीले कलर के ये जो दिख रहा है ना, यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसमें स्टीम ऐड करेंगे, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं, नेचुरल गैस में यहाँ से स्टीम ऐड कर रहे हैं, ठीक है। अब ये जो दोनों का मिक्सचर है, स्टीम और नेचुरल गैस का मिक्सचर, वो आपका कहाँ जा रहा है, रिफॉर्मर में जा रहा है। अब इस रिफॉर्मर में क्या होता है ना, ट्यूब्स लगे होते हैं बहुत सारे, और उस ट्यूब के अंदर भरा होता है निकल, ठीक है। तो वो ये क्या करता है, ये जो मिक्स गैस है, स्टीम और नेचुरल गैस का मिक्सचर, ये इस ट्यूब में से गुजरता है, और ट्यूब में से गुजरने से क्या होता है, उसमें रिफॉर्मिंग रिएक्शन होता है, ठीक है। और एच टू और सी ओ जनरेट होता है, है ना। यही रिड्यूसिंग गैस फिर हम इस्तेमाल कर लेते हैं अपने फर्नेस में, ठीक है। तो हर लगभग जो गैस बेस्ड जितने भी डी आर आई प्रोसेस है ना, सेम रिफॉर्मिंग यूनिट होता है, है ना, एक ही टाइप का प्रोसीजर होता है सब में ही, ठीक है। अब मेन देखते हैं कि चार्ज मटेरियल इसमें कैसा होना चाहिए midrex process में। तो midrex process के लिए चार्ज मटेरियल जो है वो लंप के फॉर्म में होना चाहिए। यहाँ पे हम दो दो चीज़ यूज़ करते हैं, आयरन और लंप प्लस पैलेट्स, ठीक है। तो लंप का जो जनरली साइज़ है वो जो मतलब प्रीफर साइज़ होता है वो दस से फिफ्टीन एम एम के साइज़ को हम प्रीफर करते हैं अगर लंप हो रहा है तो, ठीक है। और पैलेट के पैलेट के केस में भी लगभग यही साइज़ हम प्रीफर करते हैं, ठीक है। यहाँ पे बहुत छोटे साइज़ का आप चार्ज नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आप बहुत छोटा साइज़ चार्ज करोगे ना तो यहाँ पे उसकी परमेबिलिटी जो है वो ख़राब हो जाएगी, ठीक है। सेम ये ब्लास्ट फर्नेस की तरह ही है, है ना। हम ऊपर से मेटल चार्ज करते हैं, नीचे से अपना रिड्यूसिंग गैस भेजते हैं। तो अगर प्रॉपर परमेबिलिटी नहीं होगी तो रिड्यूसिंग गैस ऊपर नहीं जा पाएगा, ठीक है। तो इसीलिए हम ना यहाँ पे हम फाइन्स चार्ज नहीं करते। फाइन्स चार्ज हम फ्लूडाइज्ड बेड जो प्रोसेस है ना वहाँ पे चार्ज करते हैं, ठीक है। अब मेन आ जाइए मेन midrex process में। तो मैं सीधा यहाँ से ही डायग्राम से आपको पूरा एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये पूरा midrex process का प्लांट का मतलब लेआउट है या स्कीमेटिक डायग्राम है, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसको समझ लेते हैं शाफ्ट फर्नेस को, उसके बाद एक एक करके इधर को भी समझते जाएंगे, ठीक है। तो ये जो आपको लंबा सा दिख रहा है ना, ये आपका क्या है, ये शाफ्ट फर्नेस होता है, ठीक है। शाफ्ट फर्नेस का जो ऊपरी पोर्शन होता है ना, सिलिंड्रिकल होता है। ये ये पोर्शन आपको क्या दिख रहा है ऊपर का, सिलिंड्रिकल पोर्शन होता है, और नीचे का जो पोर्शन होता है ना वो क्या होता है, कोनिकल शेप का होता है, ठीक है।
अब इसमें हम क्या करते हैं, टॉप से अपना जो चार्ज मटेरियल है, जो आयरन और लंप है और पैलेट्स है, उसको हम चार्ज करते हैं, ऊपर से कंटिन्यूसली चार्ज करते हैं, ठीक है। और ये यहाँ पे ये जो ये जो कोनिकल सेक्शन जो ख़त्म हो रहा है ना, या बोल सकते हो कि सिलेंड्रिकल सेक्शन ख़त्म हो रहा है, ठीक है, यहाँ पे सिलेंड्रिकल सेक्शन जहाँ पे ख़त्म हो रहा है ना, वहीं से हम क्या करते हैं, अपना रिड्यूसिंग गैस सेंड करते हैं, ठीक है। रिड्यूसिंग गैस कहाँ से आ रहा है, वो रिफॉर्मर से आ रहा है, ठीक है। रिफॉर्मर के बारे में भी मैं बताऊँगा। तो रिफॉर्मर से जो रिड्यूसिंग गैस आ रहा है ना, वो उसको हम यहाँ से भेजते हैं। यहाँ पे भी उसको ट्यूअर नाम दिया गया है, ठीक है। ट्यूअर से हम चारों तरफ से सॉफ्ट सिलेंड्रिकल होता है, सब तरफ से हम वहाँ से रिड्यूसिंग गैस भेजते हैं, ठीक है। तो ऊपर से हम चार्ज कर रहे हैं अपना रॉ मटेरियल और नीचे से रिड्यूसिंग गैस जा रहा है, तो इन दोनों के बीच रिएक्शन होता है, रिडक्शन रिएक्शन, ठीक है। और इसके थ्रू आपको मिलता है स्पंज आयरन, ठीक है। रिएक्शन कैसे होता है आपको मैं यहाँ पे बता देता हूँ। हम आप एक्चुअल में क्या चार्ज करते हैं, hematite F E two O three, तो ये रिएक्शन करते हैं सी ओ और एच टू से। सी ओ से रिएक्शन करेगा तो भी ये F E three O four पहले बनाएगा, ठीक है, और सी ओ टू बनाएगा। ये एच टू से भी रिएक्शन कर सकता है, एच टू से भी रिएक्शन करेगा तो यही होगा। मेन क्या होता है ना, जो हेमेटाइट जो होता है वो पहले मैग्नेटाइट में कन्वर्ट होता है F E three O four में, ठीक है। फिर ये मैग्नेटाइट जो है वो एफ ई ओ में कन्वर्ट होता है, फिर अल्टीमेटली ये एफ ई में कन्वर्ट होता है, ठीक है। तो इस तरह से इस स्टेप में क्या होता है, आयरन ओर का रिडक्शन होता है। अगर टेम्परेचर अगर 570 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा होना तो ये स्टेप होता है। अगर 570 से कम होगा टेम्परेचर तो मैग्नेटाइट से ना डायरेक्ट हमको आयरन मिलता है, यहाँ पे ये वूस्टाइट नहीं बनता है, ठीक है, क्योंकि वूस्टाइट जो है 570 के ऊपर ही स्टेबल होता है, है ना। तो इस तरह से यहाँ पे केमिकल रिएक्शन होता है, है ना, या बोल सकते हो कि रिडक्शन रिएक्शन होता है। और आपका जो डी जो चार्ज मटेरियल ऊपर से नीचे आते आते पूरा रिड्यूस हो जाता है, ठीक है। तो ये जो सिलेंड्रिकल पोर्शन सबसे नीचे में दिख रहा है ना, ये जहाँ पे सिलेंड्रिकल पोर्शन खत्म हो रहा है, यहाँ तक आते आते जो पूरा आयरन हो रहा है रिड्यूस होके डी आर आई में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे आने के बाद हमको क्या करना पड़ता है, डी आर आई को कूल भी करना है, क्योंकि हम डी आर आई को डायरेक्टली हवा के कांटेक्ट में नहीं ला सकते। अगर वो गर्म है और हवा के कांटेक्ट में आ गया तो वो वापस से ऑक्सीडाइज हो सकता है, ठीक है। तो ये जो कोनिकल पोर्शन आप देख रहे हो ना, यहाँ पे होता है डी आर आई का कूलिंग, ठीक है। यहाँ से डी आर आई नीचे जाता है कोनिकल सेक्शन में, यहाँ पे कूलिंग होता है, ठीक है। तो कूलिंग के लिए भी कौन सा गैस इस्तेमाल करेंगे, इसी जो फर्नेस में, जो सॉफ्ट फर्नेस में एक जगह दी हो गई पाइप के थ्रू, वहाँ से जो सॉफ्ट फर्नेस के अंदर ही गैस जो है ना, उसी को बाहर निकाल के हम इसको भेजते हैं स्क्रबर में। स्क्रबर मतलब जब भी देखो ये वर्ड आएगा ना, स्क्रबर मतलब हम वहाँ पे वाटर को छिड़कते हैं, ठीक है। वाटर छिड़कने से क्या होता है ना, ये जो गैस आ रही है वो ठंडा हो जाता है एक तो, दूसरा इसके अंदर जो भी डस्ट वगैरह है वो नीचे बैठ जाता है, ठीक है। फिर यही गैस जो ठंडी गैस है यहाँ से हम कहाँ भेजते भेजते हैं, कंप्रेसर के थ्रू यहाँ पे नीचे कूलिंग जोन में। ये जो कोनिकल शेप होता है ना, यहाँ पे कूलिंग जोन बोलते हैं उसको, यहाँ पे डी आर आई कूल होता है, तो उसको हम यहाँ से कूलिंग जोन में भेजते हैं, ठीक है। तो देख सकते हो कि वही गैस जो है शाफ्ट के अंदर जो गैस है वही सर्कुलेट हो रहा है, वही कूलिंग के भी काम आ रहा है, ठीक है। और इसी गैस के थ्रू हम ना कार्बन कंटेंट को भी कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आपको हाई कार्बन डीआरआई चाहिए तो इस कूलिंग गैस के साथ साथ कुछ अमाउंट में नेचुरल गैस भी सेंड करते हैं, है ना। यहाँ पे देखो नेचुरल गैस का ऑप्शन दिया गया है। अगर आपको हाई कार्बन डीआरआई बनाना है तो नेचुरल गैस भी दोगे। तो नेचुरल गैस में जो कार्बन होता है ना, अंदर जाके वो कार्बन रिलीज़ करते हैं जो नेचुरल गैस है, और वही कार्बन जो है डीआरआई के अंदर एब्जॉर्ब हो जाता है या बोल सकते हो डिफ्यूज़ हो जाता है, तो उससे आपको हाई कार्बन डीआरआई मिलता है। अगर कार्बन कंटेंट कम रखना है तो उस हिसाब से आपको नेचुरल गैस कम करना पड़ेगा, ठीक है। जनरली जो डीआरआई में जितना ज़्यादा कार्बन होता है ना उतना अच्छा होता है, क्योंकि ज़्यादा कार्बन होगा मतलब वो डीआरआई जल्दी से ऑक्सीडाइज नहीं होगा अगर बाहर निकलेगा तो। दूसरा, मेल्टिंग के समय बहुत हेल्पफुल होता है कार्बन, ठीक है, क्योंकि कार्बन उस समय ऑक्सीडाइज होकर हीट एनर्जी देता है मेल्टिंग के समय में, तो हाई कार्बन डीआरआई का डिमांड ज़्यादा होता है, है ना। तो ये पूरा सॉफ्ट फर्नेस है। अब इधर के भी एक डायग्राम में आप देख लीजिए, इस तरह से देखिए दिखता है सॉफ्ट फर्नेस, ठीक है। ये एनिमेटेड है जो फोटो है वो, ये आपका क्या है, ये सॉफ्ट है, ठीक है, ये पूरा सॉफ्ट है। यहाँ से हम क्या कर रहे हैं, कंटिन्यूसली अपना जो रॉ मटेरियल ना उसको फीड करते हैं कंटिन्यूसली, ठीक है। ये पूरा गैस सील्ड होता है, ऐसा नहीं पूरा ओपन नहीं होता। जनरली जो ब्लास्ट फर्नेस का जो चार्जिंग सिस्टम होता है ना, उसी टाइप का सिमिलर चार्जिंग सिस्टम यहाँ पे भी होता है, है ना। ऊपर से यहाँ पे हम कंटिन्यूसली चार्ज करते हैं, जैसे ब्लास्ट फर्नेस में क्या है, कंटिन्यूसली चार्ज नहीं करते, थोड़ा देर रुक के थोड़ा चार्ज करते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या होता है, कंटिन्यूसली हम चार्ज करते जाते हैं यहाँ से मटेरियल को, ठीक है। और कंटिन्यूसली हमें नीचे से मटेरियल डीआरआई निकलता है। ऐसा नहीं है कि कुछ टाइम आपको रुकना, जैसे ब्लास्ट फर्नेस में है ना टैप टू टैप टाइम होता है, चालीस मिनट रुकना पड़ता है फिर टैपिंग करते हैं, यहाँ पे ऐसा नहीं, कंटिन्यूसली ऊपर से चार्ज होता है और नीचे से डिस्चार्ज होता है, ठीक है। और यहीं से हम जो ट्वेयर के थ्रू उसको रिड्यूसिंग गैस प्रोवाइड करते हैं, ये धीरे धीरे ऊपर जाता है, आपका चार्ज मटेरियल नीचे आता है, काउंटर करंट प्रिंसिपल पे ये काम करता है, है ना। और यहाँ से हमको नीचे आते आते हमको डीआरआई यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। यहाँ से जो गैसेस है, जो ऑफ्टेक गैस, वो ऊपर से बाहर निकल जाती है, ठीक है। तो इस तरीके से पूरा प्रोसेस होता है आपका midrex process, ठीक है। अब हम लोग देख लेते हैं रिफॉर्मिंग यूनिट कैसे काम करता है। रिफॉर्मिंग यूनिट को हम गैस रिफॉर्मर भी बोलते हैं। ये आपका मेन जो है वो गैस रिफॉर्मर है, ठीक है। यहाँ पे हम क्या भेजते हैं, नेचुरल गैस को, ठीक है, नेचुरल गैस को और स्टीम को मिक्स करके हम रिफॉर्मर के अंदर भेजते हैं, जैसे मैंने शुरू में बताया था, ठीक है। इसके अंदर ट्यूब है, ट्यूब के अंदर निकल निकल रहता है, ठीक है, उसके अंदर भेजते हैं। और यहाँ पे देखो कंबशन के थ्रू हमको क्या करते हैं, यहाँ के अंदर के टेम्परेचर को सात सौ से आठ सौ डिग्री सेल्सियस मेंटेन करते हैं, क्योंकि इतना टेम्परेचर चाहिए होता है रिफॉर्मिंग के लिए, है ना। तो यहाँ पे नेचुरल गैस को बर्न करके ना अंदर में टेम्परेचर को मेंटेन किया जाता है, ठीक है। मतलब नेचुरल गैस ट्यूब के अंदर जा रहा है वो अलग है, और आपको जो अंदर टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए जो नेचुरल गैस जला रहे हो ना वो अलग है, ठीक है।
है ना। जो नेचुरल गैस जो ट्यूब के अंदर जा रहा है वो नहीं जलेगा, वो केवल रिफॉर्म होगा, ठीक है। तो यहाँ से ट्यूब के अंदर से जाता है, यहाँ पे आपको क्या मिलता है, रिड्यूसिंग गैस मिलता है, है ना। यही रिड्यूसिंग गैस क्या है, कहाँ पे जाता है आपका, इसमें जाता है, सॉफ्ट में जाता है, सॉफ्ट फर्नेस में। लेकिन जाने से पहले थोड़ा सा, मतलब ट्यूअर में जाने से पहले कुछ अमाउंट में उसमें नेचुरल गैस और ऑक्सीजन भी ऐड करते हैं, ठीक है। मतलब जो जो रिफॉर्म में गैस आ रहा है ना, उसमें सॉफ्ट फर्नेस में जाने से थोड़ा पहले हम वहाँ पे नेचुरल गैस और ऑक्सीजन ऐड करते हैं। तो ये क्या करता है ना, ये जो ऑक्सीजन है वो थोड़ा सा नेचुरल गैस का पार्शियल ऑक्सीडेशन करते हैं। जो मैंने शुरू में बताया था ना, नेचुरल गैस जो है सी एच फोर है, इसको हम कंट्रोल अमाउंट में ऑक्सीजन देते हैं, ठीक है। तो ये किस में कन्वर्ट हो जाता है, सी ओ और एच टू ओ में, ठीक है। तो कंट्रोल ऑक्सीडेशन के थ्रू क्या होता है, ये जो रिड्यूसिंग गैस का जो टेम्परेचर ना थोड़ा सा बढ़ जाता है, ठीक है। क्योंकि जब ये रिफॉर्मर से निकलता है ये गैस जो रिड्यूसिंग गैस है, वहाँ पर टेम्परेचर इसका लगभग नौ से साढ़े नौ सौ डिग्री सेल्सियस होता है। तो बीच में हम इसमें ऑक्सीजन और नेचुरल गैस मिला देते हैं ना, तो रिड्यूसिंग गैस का टेम्परेचर लगभग लगभग एक हज़ार से एक हज़ार पचास डिग्री सेल्सियस तक हो जाता है, ठीक है। मतलब टेम्परेचर थोड़ा बढ़ जाता है। फिर ज़्यादा टेम्परेचर है मतलब अंदर में हीट इफिशियंसी आपकी अच्छी होगी, प्रोसेस आपका जल्दी होगा, ठीक है। अब ये जो ऑफटेक गैस जो निकल रहा है ऊपर से, अब बीच का तो प्रोसेस मैंने बता दिया कैसे रिडक्शन होता है। ये जो ऑफटेक गैस जो निकलता है ना, उसको हम सीधा भेजते हैं स्क्रबर में। स्क्रबर होता है वहाँ पे जो भी डस्ट वगैरह है इसको ऑफटेक गैस में जितने भी डस्ट वगैरह ना उसको अलग कर लेते हैं, स्क्रबर में भेज देते हैं। उसके बाद कंप्रेशर के थ्रू हम इसको वापस क्या करते हैं, नेचुरल गैस के साथ मिक्स कर देते हैं, ठीक है। मतलब जो गैस ऑफटेक गैस जो निकल रहा है उसको हम फेंकते नहीं हैं या चिमनी से बाहर नहीं फेंक देते, उसको क्या करते हैं, रिसाइकल करते हैं, ठीक है। कई जगह पे यहाँ पे एच टू ओ रिमूवर और सी ओ टू रिमूवर भी होता है, कार्बन डाइऑक्साइड रिमूवर और वाटर रिमूवर भी होता है। क्योंकि जो ऑफटेक गैस है उसमें क्या होता है, बहुत सारे अमाउंट में सी ओ टू और एच टू ओ होता है। क्योंकि जो रिड्यूसिंग गैस है, रिडक्शन के बाद क्या मिलता है हमको, कार्बन डाइऑक्साइड और एच टू ओ मिलता है। तो कई जगह वो भी होता है, रिमूवर होता है, वो कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर को रिमूव कर लेता है। फिर उसी गैस को जो रिसाइकल गैस है उसको हम नेचुरल गैस के साथ मिक्स कर देते हैं, है ना। उसको हम मिक्स करके क्या करते हैं, यहाँ हीट हीट रिकवरी यूनिट होता है वहाँ भेज देते हैं। वहाँ पे अगर गैस में कुछ अमाउंट में अगर हीट होगा तो उसको रिकवर कर लेते हैं, ठीक है। फिर यही प्रोसेस लगातार क्या हो रहा है, चलते रहते हैं, मतलब, है ना। तो जो गैस हम सॉफ्ट फर्नेस के अंदर भेजते हैं वो केवल रिफॉर्मिंग गैस नहीं होता है, कुछ अमाउंट में रिसाइकल गैस भी होता है, जो ऊपर से निकल रहा है उसको रिसाइकलिंग करके वापस से रिड्यूसिंग गैस के साथ मिक्स करके हम भेज देते हैं सॉफ्ट फर्नेस के अंदर, ठीक है। तो इस तरह से ये टोटल प्रोसेस जो है वो होता है, ठीक है। इस फोटो में भी सेम चीज़ दिखाया गया है, आपका सॉफ्ट फर्नेस है, ऊपर से आयरन हम चार्ज कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे देखो रिफॉर्मर दिया गया है, इससे पहले ही एनर्जी रिकवर रिकवरी होता है। यहाँ से मतलब जो फ्लू गैस है ना वो कहाँ जाता है, स्क्रबर में जाता है। यहाँ से डस्ट वगैरह अलग होता है। फिर कंप्रेसर के थ्रू इसको हम आगे बढ़ाते हैं, ये फिर हीट रिकवरी में जाता है, जहाँ पे हीट को क्या करते हैं, इसके अंदर गैस के अंदर अगर हीट हो उसको रिकवर करते हैं। और गैस रिफॉर्मर में नेचुरल गैस सप्लाई करते हैं और स्टीम देते हैं, तो इससे आपका रिड्यूसिंग गैस बनता है। इसको आपका जो रिसाइकल गैस है उसके साथ मिक्स कर लेते हैं, है ना, और दोनों को हम कहाँ भेजते हैं, सॉफ्ट फर्नेस में। तो इस तरह से पूरा चैन जो है वो चलते रहता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप लोग पढ़ लेना, इसका नोट्स मैं डाल दूँगा, ठीक है, गूगल ड्राइव में, और गूगल ड्राइव का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। अब हम देखते हैं कि जो डी आर आई निकलता है, ठीक है, वो उसका जो प्रोडक्ट निकलता है ना, हम उसका अलग अलग टेम्परेचर में हम उसको निकाल सकते हैं, ठीक है। मतलब देखिए कैसे क्या होता है, जो सॉफ्ट फर्नेस से जो आपका जो प्रोडक्ट निकल रहा है, ठीक है, तो आप तीन तरीके से प्रोडक्ट निकाल सकते हो। एक होता है कोल्ड डी आर आई, है ना, या फिर हॉट हॉट डी आर आई, दो टाइप का निकाल सकते हो। मतलब अगर जो डी आर आई जो निकल रहा है सॉफ्ट फर्नेस से, वो उसको अगर आप कूल नहीं करते हो तो वो क्या कहलाता है, हॉट डी आर आई, ठीक है। अगर आप उसको कूल कर देते हो तो उसको हम बोलेंगे कूल्ड डी आर आई। तो हॉट डी आर आई का यूज़ हम कब कब करते हैं, अगर आपके पास बहुत पास में ही अगर इलेक्ट्रिक आर्क फर्नेस हो, ठीक है, इलेक्ट्रिक आर्क फर्नेस या अगर एल डी कन्वर्टर हो, एल डी कन्वर्टर में भी हम as a coolant D R I का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो अगर ये यूनिट हो पास में तो हम क्या करते हैं ना, जो डी आर आई निकलता है उसको कूल करने के बजाय क्या करते हैं, सीधा उसको गर्म कंडीशन में ही इलेक्ट्रिक आर्क फर्नेस में चार्ज कर देते हैं। तो इससे क्या फ़ायदा होता है ना, अब डी आर आई पहले से गर्म है तो उसको आप मेल्ट करने के लिए आपको ज़्यादा हीट नहीं देना पड़ेगा, क्योंकि वो ऑलरेडी थोड़ा सा गर्म है, ठीक है। अगर उसको आप पूरा ठंडा करके फिर उसको मेल्ट करने जाओगे तो उसको गर्म करने भी गर्म करने में भी एनर्जी क्या होगा चाहेगा, ठीक है, तो इसकी बचत हो जाती है। तो उसके लिए दो टाइप का वो वो यूज़ होता है ट्रांसपोर्ट करने के लिए। एक होता है हॉट ट्रांसपोर्ट वेजल। तो इस तरह से देखो एक वेजल होता है स्पेशल टाइप का, ठीक है। इसमें मेन जो कंसर्न होता है ना हॉट डी आर आई को ट्रांसपोर्ट करने का, वो होता है ऑक्सीडेशन, क्योंकि हॉट डी आर आई जो है बहुत जल्दी ऑक्सीडाइज हो सकता है, ठीक है। तो इसलिए इस टाइप का स्पेशल वेजल होता है जो उसको ऑक्सीडाइज होने से बचाता है। इसके थ्रू हम ट्रांसपोर्ट करते हैं सीधा इलेक्ट्रिक आर्क फर्नेस को, गर्म कंडीशन में डी आर आई को सीधा इलेक्ट्रिक आर्क फर्नेस में भेज देते हैं, ठीक है। उसके अलावा ये हॉट ट्रांसपोर्ट कन्वेयर होता है, कन्वेयर के थ्रू भी हॉट डी आर आई को सीधे इलेक्ट्रिक आर्क फर्नेस में भेज देते हैं, ठीक है। इसके अलावा होता है हॉट लिंक, ठीक है। हॉट लिंक में ऐसा कुछ वेजल नहीं होता है, डायरेक्टली क्या होता है, सॉफ्ट फर्नेस के नीचे ही आपका इलेक्ट्रिक आर्क फर्नेस लगा होता है। जैसे इस वाले डायग्राम में आप देखिए, यहाँ पे आप देखिए ये आपका जो है डी आर आई यहाँ से निकल रहा है, सॉफ्ट फर्नेस से ऊपर सॉफ्ट फर्नेस से डी आर आई निकल रहा है। तो जैसे डी आर आई यहाँ पे हॉट कंडीशन में निकल रहा है, इसको डायरेक्टली कहाँ चार्ज कर रहे हैं, इलेक्ट्रिक आर्क फर्नेस में। मतलब आपको ट्रांसपोर्ट की भी ज़रूरत नहीं, जैसे उसके आप नीचे इलेक्ट्रिक आर्क फर्नेस लगा दो, उसके नीचे वो उसमें सीधा चार्ज होता रहेगा इलेक्ट्रिक आर्क फर्नेस में, ठीक है। कूल करने की ज़रूरत नहीं, इससे आपकी बहुत सारा हीट एनर्जी बच जाएगी और ट्रांसपोर्ट में जो खर्चा है वो भी बच जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम हॉट डी आर आई का भी आजकल इस्तेमाल करने लगे हैं, ठीक है। अगर मान लीजिए किसी कंपनी के पास ऐसी फैसिलिटी नहीं है तो उसके लिए क्या करते हैं, डी आर आई को कूल कर लेते हैं, ठीक है। कूल करने के बाद उसका स्क्रीनिंग कर लेते हैं। स्क्रीनिंग स्क्रीनिंग करने के बाद जो तीन एम एम से छोटा होता है जो डी आर आई, उसको हम भेज देते हैं हॉट ब्रिकवेटिंग यूनिट में, है ना। ये आपका होता है इस तरह से ब्रिकवेटिंग मशीन होता है, ठीक है। इसमें हॉट कंडीशन लगभग 600 डिग्री सेल्सियस के आसपास इसको कॉम्पैक्ट करते हैं। कॉम्पैक्ट करने से इस तरह से प्रोडक्ट हमको मिलता है। मतलब जो छोटे डी आर आई है ना वो कॉम्पैक्ट होकर इस तरह से एच बी आई बना लेते हैं, हॉट ब्रिकवेटिंग आयरन। और जो तीन एम एम से बड़े साइज़ के जो होते हैं ना उसको हम डायरेक्टली भेज देते हैं, मतलब इलेक्ट्रिक आर्क फर्नेस में, ठीक है। उसको हम ब्रिकवेटिंग नहीं करते हैं, उसको ब्रिकवेटिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। आजकल क्या है, बहुत सारे केमिकल भी आ गए हैं जो डी आर आई के ऊपर उसका एक लेयर चढ़ाया जाता है। जैसे ये डी आर आई है, ठीक है, जैसे ये आपका मान लीजिए ऐसा डी आर आई है, ठीक है। अब इसको कूल्ड कंडीशन में हमको कहीं भेजना है, कहीं एक्सपोर्ट करना है या कहीं बहुत दूर भेजना है, तो आजकल बहुत सारे केमिकल आ गए हैं, उसका एक कोटिंग कर दिया जाता है डी आर आई के ऊपर, ठीक है। ये कोटिंग क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है ऑक्सीडाइज होने से, इसको बचाता है डी आर आई को, ठीक है। तो अगर इस तरह से कुछ केमिकल का यूज़ कर लें तो आप दूसरे देश में भी ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं, मतलब दूसरे देश भी भेज सकते हो डी आर आई को, है ना, इसका इस्तेमाल होता है, ठीक है। यहाँ पे एक छोटा सा ग्राफ दिया गया है, इसमें बताया गया है कि अगर डी आर आई का टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो आप पावर सेविंग कर सकते हो। पावर सेविंग कहाँ करोगे, इलेक्ट्रिक आर्क फर्नेस में जो आपका इलेक्ट्रिसिटी जो लग रही है ना उसकी आप बचत कर सकते हो अगर डी आर आई का टेम्परेचर ज़्यादा होगा, क्योंकि डी आर आई का टेम्परेचर जितना ज़्यादा होगा उतना जल्दी उसको आसानी से आप मेल्ट कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे देखो अगर बीस परसेंट ही आ, इसका जो टेम्परेचर है अगर कम होगा तो एनर्जी सेविंग भी बहुत कम होगी, बीस परसेंट ही होगी, ठीक है। अगर टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो सेविंग ज़्यादा होगी। तो देखो लाल वाला लाइन बहुत ऊपर जा रहा है क्योंकि इसका टेम्परेचर क्या है, ज़्यादा है, तो उसकी सेविंग भी क्या है आपकी ज़्यादा है, ठीक है। ये आपका जो है वो है product D R I D R I इस तरह से दिखता है आपका, और एच बी आई जो है हॉट ब्रिकवेटिंग आयरन इस तरह से दिखता है। ये आपका प्रोडक्ट है, ठीक है। तो ये था वीडियो midrex process के बारे में। आपको वीडियो कैसे लगा प्लीज़ कमेंट करके बताना, और अगर कोई डाउट है तो भी आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं उसका आंसर ज़रूर दूंगा। Okay, so thank you so much, bye bye and God bless you all.